नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ में आशुतोष तिवारी। रीवा से सीधी और शहडोल जाने वाले यात्रियों के लिए एक जरूरी खबर है। रीवा सीधी शहडोल मार्ग को फिलहाल बंद किया जा रहा है। ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि बघवार के समीप नहर में बने पुल की मरम्मत किया जाना है। बघवार पॉइंट के समीप पुल क्षतिग्रस्त हो चुका है। पिछले दो वर्षों से इस पुल पर आवागमन में हो रही समस्याओं को देखते हुए जिला प्रशासन ने इस पुल की मरम्मत का निर्णय लिया है। पुल की मरम्मत का कार्य एमपीआरडीसी शहडोल डिवीजन को सौंपा गया है। पुल की मरम्मत के दौरान किसी भी प्रकार के ट्रैफिक पर प्रतिबंध रहेगा। मुख्य मार्ग बंद करने के बाद रीवा से सीधी और रीवा से शहडोल के मध्य आवागमन के लिए वैकल्पिक मार्ग की तलाश की जा रही है। एमपीआरडीसी के शहडोल संभागीय प्रबंधक डीके स्वर्णकार ने शुक्रवार को सीधी कलेक्टर और पुलिस अधीक्षक से मुलाकात कर क्षतिग्रस्त पुल के मरम्मत की कार्ययोजना बना बताई। साथ ही 10 दिनों के लिए रीवा सीधी और शहडोल मार्ग पर आवागमन बंद करने के लिए भी कहा। माना जा रहा है कि 7 से 9 सितंबर के मध्य 10 दिनों के लिए दोनों जिलों का आवागमन बंद कर दिया जाएगा और जिसके पूर्व कलेक्टर द्वारा संबंधित विभागों के अधिकारियों और ट्रांसपोर्ट से जुड़े लोगों की बैठक ली जाएगी। इस संबंध में एमपीआरडीसी के संभागीय प्रबंधक स्वर्णकार ने कहा कि क्षतिग्रस्त पुल की मरम्मत के लिए 10 दिनों का समय लगेगा। प्रयास किया जा रहा है कि एक सप्ताह में मरम्मत का कार्य शुरू किया जा सके। इस संबंध में सीधी कलेक्टर ने चर्चा कर स्थिति की जानकारी दी है। शहडोल और सीधी से रीवा के बीच आवागमन के लिए दो अलग अलग वैकल्पिक मार्ग हैं, जिनके उपयोग पर प्रशासन विचार कर रहा है। बताया गया है कि शहडोल से रीवा आने के लिए भौसरा जिगना गोविंदगढ़ का मार्ग खुला खुला रहेगा। इसके अलावा सीधी से रीवा आने के लिए रामपुर नैकिन से भरतपुर के पास से जिगना के लिए और गोविंदगढ़ तक आवागमन हो सकता है। लेकिन इन दोनों वैकल्पिक मार्गों पर हैवी एवं हाईवे के वाहनों का आवागमन मुश्किल होगा। दरअसल यह दोनों वैकल्पिक मार्ग सिंगल लेन हैं। मुख्य मार्ग के बंद होने से इन दोनों वैकल्पिक मार्गों पर वाहनों का आवागमन बढ़ जाएगा, जिससे लोड बढ़ेगा। ऐसे में यहाँ जाम लगने की संभावना हमेशा बनी रहेगी। इधर रीवा और सीधी के बीच मोहनिया घाटी होते हुए आवागमन खुला रहेगा।